सबसे पहले इस टाइटल को समझते हैं, Square ऑफ। Square ऑफ का मतलब होता है किसी मुकाबले के लिए तैयार होना या फिर किसी प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार होना। भारत जो है चेस ओलंपियाड को आयोजित करवाने जा रहा है, इसी के संबंध में इस editorial में हम बात करेंगे, यानी कि भारत में चेस ओलंपियाड होने जा रहा है। Whether India wins medals और नॉट, कि भारत मेडल जीतता है या फिर नहीं जीतता है, लेकिन the staging of the chess olympiad. देखो स्टेजिंग, यहाँ पे स्टेज का मतलब है अरेंज करना, है ना, कि भाई आप कोई इवेंट है उसे आयोजित कराना चाहते हो तो उसके लिए जो अरेंजमेंट है उसके लिए कहा गया staging. The staging of the chess olympiad will give chess a boost. Boost का मतलब है एक तरीके से प्रोत्साहन, कि भारत मेडल जीते या न जीते, लेकिन चेस ओलंपियाड को आयोजित कराने से क्या होगा, चेस को प्रोत्साहन मिलेगा, उसे बढ़ावा मिलेगा। अ नेशन ब्रिमिंग विथ, ध्यान में रखना ब्रिम के साथ में हम प्रेपोजिशन का यूज करते हैं विथ। ब्रिमिंग विथ का मतलब होता है किसी चीज़ से भरे हुए होना, किसी चीज़ से लबालब होना। A nation brimming with chess, chess talent is, तो भारत के लिए कहा गया है कि भारत एक ऐसा देश है जो कि चेस से संबंधित प्रतिभाओं से भरा हुआ है। और अब ये जो देश है इज़, ये इज़ आया यहाँ पे नेशन के लिए, now ready, अब ये देश जो है तैयार है टू परेड। यहाँ पे परेड का मतलब है प्रस्तुत करना, to show something in an obvious way. भाई किसी चीज़ को आप प्रस्तुत करते हो, लोगों के सामने दिखाते हो, उसको हम बोलते हैं parade. To parade it on a platform. और अब भारत जो है इस चेस को एक ऐसे मंच पे प्रस्तुत करने के लिए तैयार है that does not get any bigger, जो कि ज़्यादा बड़ा नहीं होता। यानी कि ये जो मंच है ना, अब देखो चेस जो है इसका ओलंपियाड आयोजित हो रहा है और हर साल या हर दो साल में चेस का ओलंपियाड जो है वो आयोजित होता रहता है, लेकिन फिर भी ये चेस का जो मंच है ये ज़्यादा बड़ा होता हुआ हमें दिखाई नहीं देता। जैसे कि आप फुटबॉल देख सकते हो, क्रिकेट देख सकते हो, है ना, कि भाई जब भी इनसे संबंधित कोई विश्व कप या कोई प्रतियोगिता आयोजित होती है तो एक बहुत बड़े स्तर पे ना, यानी कि क्रिकेट है या जो फुटबॉल है, इनका मंच, इनका प्लेटफॉर्म जो है वो लगातार बड़ा होता हुआ नज़र आता है। तो ऐसा हमें चेस के फील्ड में देखने को नहीं मिलता।
The forty fourth chess olympiad, अब ये जो ओलंपियाड होने जा रहा है ये कौन सा है? चौवालीसवां। With participants from 187 nations, इसमें एक सौ सत्तासी देशों के जो आप कह सकते हो पार्टिसिपेंट्स हैं वो भाग ले रहे हैं, यानी कि एक सौ सत्तासी देशों के खिलाड़ी हैं। और ये जो चेस ओलंपियाड है opens with a, opens with a gala ceremony. देखो सेरेमनी का मतलब हो गया उत्सव, और गाला सेरेमनी, देखो गाला का मतलब भी यही होता है कि बहुत ही, है ना, किसी एक अच्छे सेलिब्रेशन के लिए आप गाला यूज़ करते हो। गाला सेलिब्रेशन का मतलब हुआ कि बहुत ही एकदम रंगारंग उत्सव, है ना, बहुत ही ज़बरदस्त उत्सव। Open with a gala ceremony at, और किस जगह इस चेस ओलंपियाड की शुरुआत होने जा रही है? Chennai Nehru stadium on Thursday, कि गुरुवार को चेन्नई के नेहरू स्टेडियम में बड़े ही रंगारंग कार्यक्रम के साथ में जो है इस चेस ओलंपियाड की शुरुआत होगी। And the 11 round on board action, कितने राउंड हमें इसमें देखने को मिलेंगे? 11 राउंड हमें इसमें देखने को मिलेंगे। कमेंस, कमेंस का मतलब है शुरुआत होना किसी चीज़ की। कमेंसेस द फॉलोइंग डे, यानी कि गुरुवार को चेन्नई के नेहरू स्टेडियम में एक रंगारंग उत्सव के साथ में इसकी शुरुआत हमें देखने को मिलेगी। और उसके अगले दिन, द फॉलोइंग डे, उसके अगले दिन से यानी कि शुक्रवार से 11 राउंड वाला पूरा की पूरा ये जो आप कह सकते हो इवेंट है, इसकी शुरुआत हो जाएगी। एट मामल्लपुरम, किस स्थान पे हो रहा है ये? मामल्लपुरम है ना, चेन्नई में ही एक जगह है Mamallapuram. With the usual medal winning nations, usual है ना कि भाई आम तौर पे मेडल जीतने वाले जो राष्ट्र होते हैं वो हमें कौन देखने को मिलते हैं, यानी कि रशिया और चा-, रशिया और चाइना ऐसे राष्ट्र में आते हैं जो आम तौर पे चेस में मेडल जीतते हैं, नॉट इन द मिक्स। लेकिन अब वर्तमान में ये जो ओलंपियाड है इसमें रशिया और चाइना भाग नहीं ले रहे हैं। नॉट इन द मिक्स का मतलब है कि चाइना और रशिया जो हैं वे इस इवेंट में इंक्लूडेड नहीं हैं। तो ऐसी परिस्थितियों को देखते हुए some first timers could, could यहाँ पे आया है फ्यूचर पॉसिबिलिटी के लिए, ऑक्यूपाई प्राप्त करना है ना, द पोडियम है ना, कुड ऑक्यूपाई द पोडियम। देखो पोडियम का एक बहुत ही जनरल मीनिंग होता है मंच, है ना, प्लेटफॉर्म जहाँ खड़े होकर कोई व्यक्ति बोलता है उसको बोलते हैं पोडियम।
दूसरा पोडियम का यूज होता है ना, कुड ऑक्यूपाई द पोडियम। दूसरा पोडियम का मतलब होता है कि किसी कंपटीशन में फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पोजीशन प्राप्त करना, और जब आपको यानी कि आपने फर्स्ट पोजीशन पाई या सेकंड या थर्ड पोजीशन पाई, तो अब आपको जो पुरस्कार मिलेगा ना उसे आप कहाँ पे ग्रहण करोगे, जाओगे वहाँ पे खड़े होगे, कहाँ पे, पोडियम पे, मंच पे खड़े होके वो आपको पुरस्कार मिलेगा ना। तो इस सेंस में इस पोडियम को यहाँ पे लिखा गया है कि भाई रशिया और चाइना इस प्रतियोगिता में शामिल नहीं है, तो कुछ जो फर्स्ट टाइमर्स हैं ना, कुछ देश जो पहली बार भाग ले रहे हैं ना, कुड ऑक्यूपाई द पोडियम, तो वे क्या कर सकते हैं, मेडल हासिल कर सकते हैं, फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पोजीशन जो है प्राप्त कर सकते हैं और अपने अवार्ड को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। The greatest of current players, the greatest of current players कि वर्तमान में चेस के जो भी बहुत ही ग्रेटेस्ट खिलाड़ी हैं, कौन है वे? Magnus Carlsen is looking to lead Norway to its first medal. Magnus Carlsen, Magnus Carlsen जो हैं वे बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी हैं, बहुत ही ग्रेटेस्ट खिलाड़ी हैं चेस के। वे क्या देख रहे हैं, क्या उम्मीद कर रहे हैं वे? वे नॉर्वे का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं टू इट्स फर्स्ट मेडल, है ना, और is looking to lead Norway to its first medal, और उनका प्रयास रहेगा कि नॉर्वे को वे पहला मेडल दिला पाएँ। There will be other illustrious performers. देखो इलस्ट्रियस का मतलब है वेल नॉन, है ना, इलस्ट्रियस का मतलब है फेमस, वेल नॉन, है ना। There will be other illustrious performers in both sections of the biennial competition. Biennial का मतलब होता है हर दो वर्ष में होने वाला, यानी कि ये जो ओलंपियाड है हर दो वर्ष में आयोजित होता है, इसीलिए इसको कहा गया है बाइनियल कंपटीशन। तो अन्य आप कह सकते हो कि अन्य फेमस खिलाड़ी भी जो है दोनों सेक्शन में ना जो है भाग लेते हुए हमें दिखाई देंगे इस कंपटीशन में। But the discerning would focus on how India performs, है ना। बट द डिसर्निंग, देखो यहाँ पे डिसर्निंग का मतलब है, बट द डिसर्निंग, डिसर्निंग का मतलब है कि भाई आप जो है किसी भी चीज़ के बारे में जो है बहुत ही अच्छी तरीके से जजमेंट ले सकते हो, है ना, उस चीज़ को अच्छी तरीके से समझ सकते हो। डिसर्निंग का मतलब होता है हैविंग और शोइंग गुड जजमेंट और शोइंग गुड अंडरस्टैंडिंग।
The discerning would focus on how India performs at home. तो कुल मिला के जो बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने लायक बात होगी वो ये होगी कि भारत का प्रदर्शन कैसा रहता है, यानी कि भारत जो है किस तरह से प्रदर्शन करेगा, है ना। तो इसको जो है ये बात जो है बहुत ही ज़्यादा डिसर्निंग रहने वाली है ना, कि इसको देखना, इस बात को समझना कि भाई भारत का जो है परफॉर्मेंस कैसा रहेगा। बीइंग द होस्ट, मेज़बान होते हुए, भारत मेज़बान है, है ना। बीइंग द होस्ट, बीइंग का मतलब है होना, मेज़बान होना, मेज़बान होते हुए। इंडिया कुड फील्ड, देखो कुड यहाँ पे अगेन आया है फ्यूचर पॉसिबिलिटी के लिए ना। और ये जो फील्ड है, फील्ड का मतलब है कि अपने प्लेयर को या अपनी टीम को किसी मुकाबले में भाग लेने के लिए भेजना। India could field two teams in each section, यानी कि जो दोनों सेक्शन है, यानी कि महिला वर्ग हो गया और पुरुष पुरुष वर्ग हो गया, इन दोनों सेक्शन में India could field two teams in each section, है ना। प्रत्येक सेक्शन में भारत जो है अपनी दो टीम भेज सकता है। As there were an odd number of entries, entries का मतलब है यहाँ पे भाग लेने वाले, कि चेस ओलंपियाड में भाग लेने वाले जो भी मेंबर्स हैं उनकी संख्या क्या थी, ऑड थी। देखो चेस में क्या है कि मिनिमम दो प्लेयर होने ज़रूरी हैं, यानी कि चेस जो है उसमें क्या इवन नंबर होना ज़रूरी है खिलाड़ियों का। तो ऑड एंट्रीज जो है हमें प्राप्त हुई इस चेस ओलंपियाड में। तो फिर भारत ने क्या किया, India added a third team to make it even. तो भारत ने क्या किया, एक तीसरी टीम को भी ऐड कर दिया ताकि चेस में जितनी भी एंट्रीज हुई हैं वे सम हो जाएं, वे इवन हो जाएं। एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, thirty players including fifteen women will represent India in the premier world team championship. यहाँ पे प्रीमियर से मतलब है मोस्ट इम्पोर्टेंट। तो परिणाम स्वरूप 30 खिलाड़ी भारत के, जिनमें कि 15 महिलाएं शामिल हैं, वे भारत का इस चैंपियनशिप में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही प्रीमियर चैंपियनशिप है, इसमें भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। दो, यद्यपि, हालांकि, Viswanathan Anand is the mentor for these teams, कि विश्वनाथन आनंद जो हैं, मेंटोर का मतलब है कोच, है ना। विश्वनाथ आनंद ने क्या किया है, विश्वनाथन आनंद ने क्या किया है, ये जो भारत की टीम्स हैं इनको कोचिंग दी है।
The Indian man are strong enough to be seeded second in the open section. लेकिन भारतीय जो खिलाड़ी हैं जो कि भाग ले रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एनफ, वे मतलब पर्याप्त मजबूत हैं, टू बी सीडेड। देखो सीड का मतलब होता है खिलाड़ियों को डिस्ट्रीब्यूट करना, खिलाड़ियों को अरेंज करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है, उसको कहा गया है seeded. In to be seeded second in the open section. तो भारत के जो पुरुष वर्ग के खिलाड़ी हैं उन्हें दूसरी कतार में, दूसरी पंक्ति में रखा जा सकता है। देखो क्या किया जाता है कि जैसे टेनिस होता है, बैडमिंटन है या फिर चेस है, इनमें खिलाड़ियों को सीड करना पड़ता है। सीड का मतलब है अरेंज करना, कि भाई कहीं ऐसा ना हो कि जो बहुत ही दमदार खिलाड़ी हैं वे सबसे पहले भाग ले लें और जो है गेम का मज़ा ही ख़राब हो जाए। तो क्या किया जाता है कि भाई जो खिलाड़ी है ना उन्हें उनकी रैंकिंग के अकॉर्डिंग अरेंज किया जाता है, इसको बोलते हैं सीड करना। द इंडियन वीमेन, तो जो महिला खिलाड़ी हैं, looking for their first medal, जो कि इस बात के लिए, इस बात को देख रही हैं कि वे अपना प्रथम मेडल जो है प्राप्त कर सकें। लुक फॉर का मतलब तलाश करना, देखना, चाहना। तो वे अपना फर्स्ट मेडल जीतने के लिए जो है कोशिश कर रही हैं। आर सीडेड फर्स्ट, तो इनको जो है फर्स्ट, पहली पंक्ति में इनको अरेंज किया गया है, यानी कि पहला जो मुकाबला हमें देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा, उसमें भारतीय महिलाएं जो है भाग लेंगी। इसके बाद में भारतीय पुरुषों को रखा गया है। टैलेंटेड टीन्स, है ना, कि भाई प्रतिभावान जो टीन आयु वर्ग में आने वाले खिलाड़ी हैं, जैसे कि डी गुकेश है, अर्जुन इरिगाइसी है, निहाल सारिन है, आर प्रज्ञानंद है, अर्नड देयर स्ट्राइप। अब एक और फ्रेज आई है हमारे सामने, इसको देखते हैं। अर्नड वंस स्ट्राइप, इसका मतलब होता है to do something to deserve a higher status, कि एक उच्च पोजीशन को प्राप्त करने के लिए आप अगर कुछ करते हो ना, तो उसके लिए कहा जाता है कि भाई आपने क्या किया है, अपने स्ट्राइप्स को अर्न किया है। अर्न वंस स्ट्राइप, इसका मतलब हुआ कुछ ऐसा करना जिसके माध्यम से आप एक नई पोजीशन या एक नए स्टेटस को प्राप्त कर सको। तो इन्हों ये जो खिलाड़ी हैं ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने मतलब बहुत अच्छे प्रदर्शन जो है पास्ट में किए हैं, ताकि to be on the biggest stage, ताकि वे चेस के इस सबसे बड़े मंच पे भाग ले सकें, है ना।
It remains to be seen, यह देखा जाना शेष है, यह देखा जाना बाकी है कि वेदर, कि क्या they play according to their growing reputation, growing reputation बढ़ती हुई प्रतिष्ठा। अब ये देखा जाना बाकी है कि ये जो खिलाड़ी हैं क्या अपनी बढ़ती हुई प्रतिष्ठा के अनुरूप प्रदर्शन कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं, ये देखा जाना बाकी है। आगे देखते हैं। ऑन द ऑर्गेनाइजेशनल फ्रंट, देखो फ्रंट का मतलब होता है मोर्चा, है ना, ऑर्गेनाइजेशनल कि संगठनात्मक मोर्चे पर, है ना, कि भाई ये जो पूरा की पूरा एक संगठन के रूप में अगर हम इस पूरे मोर्चे को देखें, चेस ओलंपियाड को देखें, तो the Olympiad promises to be a success. तो ये जो ओलंपियाड है ये इस तरह का आश्वासन देता है। देखो किसी भी चीज़ के लिए जब हम बोलते हैं ना प्रोमिसेस, इसका मतलब होता है कि यह भविष्य के प्रति आश्वासन देती है। तो ये जो पूरा की पूरा चेस ओलंपियाड है ये इस तरह का आश्वासन देता है कि भाई एक सफलता जो है हमें इसमें देखने को मिलेगी, है ना, कि भाई ये चेस ओलंपियाड जो है सफल रहेगा, ऐसा आश्वासन जो है हमें दिखाई देता है ना। Once Russia was out of the Olympiad both as a host and a participant. एक बार जब ये क्लियर हो गया कि रशिया जो है वो बाहर हो गया इस ओलंपियाड से, देखो ये जो ओलंपियाड है इसकी मेज़बानी जो है किसे सौंपी गई थी, रशिया को सौंपी गई थी। तो रशिया में ये चेस ओलंपियाड जो है आयोजित होना था और रशिया की भी इसमें भागीदारी होनी थी, लेकिन दोनों ही काम नहीं हो पाए। न तो रशिया इस चेस ओलंपियाड में पार्टिसिपेंट के रूप में भाग ले रहा है और न ही ये चेस ओलंपियाड जो है रशिया में आयोजित हो रहा है। तो जब एक बार रशिया इस ओलंपियाड से होस्ट के रूप में और पार्टिसिपेंट के रूप में जब बाहर हो गया, द मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड का मतलब होता है तीव्रता, इंटेंसिटी, उसको कहा जाता है मैग्नीट्यूड, है ना। The magnitude of what the Tamil Nadu government and the All India Chess Federation have accomplished. Accomplish का मतलब है प्राप्त करना, कुछ उपलब्धि हासिल करना, है ना, कुछ अचीवमेंट प्राप्त करना। इन सेटिंग अप, सेटअप का मतलब होता है स्थापित करना। This mega event, mega event का मतलब है भव्य इवेंट, बड़ा ही विशाल इवेंट, कि एक बार जब रशिया आउट हो गया ओलंपियाड से, यानी कि न तो भाई ये क्लियर हो गया कि रशिया इस ओलंपियाड को आयोजित नहीं करेगा, तो उसके बाद में जिस तीव्रता के साथ ए आई सी एफ और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जो है इस ओलंपियाड को जो है, अ, सेटअप जो स्थापित किया है ना, तो जो उपलब्धि उन्होंने हासिल की है ना कि भाई इस इतने बड़े इवेंट को आयोजित कराने के लिए जो अरेंजमेंट उन्होंने किए इन जस्ट फोर मंथ, और वो भी चार महीनों के भीतर भीतर, है ना, of getting the hosting right, कि भाई of getting the hosting right, कि ये जो चेस ओलंपियाड है इसकी मेज़बानी के अधिकार प्राप्त करने के लिए ए आई सी एफ और तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा चार महीनों के भीतर भीतर जो प्रयास किए गए, जो उपलब्धि उन्होंने की, ये उपलब्धि बहुत ही ज़बरदस्त है। Is hard to comprehend, comprehend करने का मतलब होता है समझ पाना। तो मतलब कैसे उन्होंने चार महीने में इतनी तीव्रता दिखाई और सब कुछ जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से सेटअप कर दिया, ये समझ पाना बहुत ही मुश्किल है। यानी कि तमिलनाडु गवर्नमेंट और ए आई सी एफ ने इस ओलंपियाड को कंडक्ट कराने में, आयोजित कराने में बहुत ही ज़बरदस्त काम किया है। On getting chief minister M K Stalin's approval, chief minister Tamil Nadu के जो चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, उनकी मंजूरी प्राप्त होने के बाद, है ना, उनकी मंजूरी मिलने पर the bureaucracy turned a vision, कि देखो विजन का मतलब होता है कि भाई एक आपकी एक कल्पना है, मतलब है ना कि आप कुछ करना चाहते हो, है ना, आपका एक प्लान है। तो जैसे ही चीफ मिनिस्टर की मंजूरी मिली, इसके बाद में जो हमारी नौकरशाही है उसने क्या किया, इस पूरे की पूरे विजन को जो है वास्तविकता में तब्दील कर दिया। देखो इनटू प्रेपोजिशन का आप प्रयोग करते हो अवस्था परिवर्तन के लिए, है ना, into reality by taking care. देखो टेकिंग केयर का मतलब है किसी चीज़ का ख्याल रखते हुए, taking care of every logistical aspect. देखो लॉजिस्टिकल का मतलब होता है व्यवस्था से संबंधित, है ना। लॉजिस्टिकल का मतलब है कि भाई कोई भी संगठन है उसके अंतर्गत कई तरह की कॉम्प्लिकेटेड एक्टिविटीज़ होती हैं, कई तरह की जो है काम करने पड़ते हैं ना, कई तरह की व्यवस्थाओं को जो है देखना पड़ता है। तो ये सारी व्यवस्थाएँ जो हैं ये क्या कहलाता है हमारा लॉजिकल एस्पेक्ट का मतलब होता है पहलू, व्यवस्था से जुड़े हुए जो भी पहलू हैं उन सभी को जो है उन सभी का ख्याल रखते हुए इस विज़न को वास्तविकता में बदलने का काम किया नौकरशाही ने। The World Chess Federation is already fine tuning the arrangements. देखो फाइन ट्यूनिंग का मतलब, फाइन ट्यून का मतलब होता है to make very small changes to something, कि भाई किसी भी चीज़ में आप क्या करते हो, बहुत ही हल्के हल्के से परिवर्तन करते हो ताकि वो जो चीज़ है जिसमें आपने परिवर्तन किया है वो और बेहतर तरीके से काम कर सके। तो एफ आई डी ई जो है is already fine tuning the arrangements, कि वर्ल्ड चेस फेडरेशन जो है वह भी हल्के हल्के से जो है चेंजेस, परिवर्तन कर रही है। ये जो भी अरेंजमेंट्स किए गए हैं भारत के द्वारा, खास करके तमिलनाडु में जहाँ ये इवेंट हो रहा है, वहाँ जो भी परिवर्तन किए गए हैं, जो भी व्यवस्था की गई है, उसमें थोड़े-थोड़े से चेंज एफ आई डी ई के द्वारा भी किए गए हैं ताकि व्यवस्था में किसी तरह की कोई कमी ना हो। अब देखो अरेंजमेंट्स क्या-क्या किए गए हैं, including the two playing halls, कि दो बहुत ही बड़े-बड़े हॉल्स हैं, है ना, जहाँ पे ये, अ, उनको आप कह सकते हो कि प्लेइंग हॉल्स हैं जहाँ खिलाड़ी जो है खेलेंगे। दैट विल अकोमोडेट, देखो अकोमोडेट का मतलब है कि भाई कितने लोगों की जगह है, कितने लोग वहाँ पे आ सकते हैं। तो ये जो दो प्लेइंग हॉल्स हैं ये इतने बड़े हैं कि ये कितने लोगों को अकोमोडेट कर सकते हैं। इस स्पेलिंग पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना, अकोमोडेट है ना, बहुत ज़्यादा बार ये स्पेलिंग पूछी जाती है स्पेलिंग मिस्टेक में, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है अकोमोडेट, है ना। तीन स्टार लगा लो इस पर, अकोमोडेट है ना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछी जाती है। अबाउट लगभग 1400 प्लेयर्स, तो ये जो दो प्लेइंग हॉल्स हैं इनमें लगभग 1400 खिलाड़ी आ सकते हैं। विद लाइव ब्रॉडकास्ट, तो देखो ये अरेंजमेंट्स हैं पूरे की पूरे। अब क्या किया जाएगा कि पूरा की पूरा जो खेल होगा इसकी लाइव ब्रॉडकास्टिंग की जाएगी, है ना, of games from about 700 boards in each round, कि जो प्रत्येक राउंड होगा, जो प्रत्येक चरण होगा उसमें क्या किया जाएगा, ये बोर्ड, यहाँ पे बोर्ड से मतलब है ये जो चेस बोर्ड होता है ना, कि ये दो खिलाड़ी बैठे हुए हैं और इनके बीच में ये जो चेस बोर्ड रखा हुआ है, तो लाइव ब्रॉडकास्टिंग के माध्यम से आप 700 बोर्ड्स को देख पाओगे, यानी कि जो ऑडियंस है वे लाइव ब्रॉडकास्टिंग के माध्यम से 700 बोर्ड्स को देख पाएंगे, है ना। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छे अरेंजमेंट्स हैं। द इंडियन टेक्नीशियंस, की जो भारतीय तकनीकी आप कहें कि भाई जो, जो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ जो हमारा डिपार्टमेंट है, यानी कि जो भी तकनीकी अरेंजमेंट्स किए गए हैं, are set to raise the bar. Raise the bar का मतलब होता है कि जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं, जो आपके मानक हैं, उनको और ऊपर उठाना, क्वालिटी को और बेहतर बनाना। आर सेट, सेट का मतलब बिल्कुल तैयार होना, to raise the bar to a new high. तो अगर हम बात करें भारतीय जो तकनीशियन हैं वे, मतलब भारतीय तकनीशियन जो हैं वे टेक्नोलॉजी को और ऊपर ले जाने को तैयार हैं। Elsewhere no effort is being spared. Elsewhere कि भाई अन्य और अगर हम बात करें, है ना, और अन्यथा अगर हम बात करें, no effort is being spare. Spare का मतलब होता है छोड़ना। No effort is being spared का मतलब हुआ कि कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। No effort is being spared, देखो ये क्या है, ये एक पैसिव स्ट्रक्चर है आपका, इज बीइंग स्पेयर्ड यानी कि कोई भी कसर नहीं छोड़ी जा रही है ये प्रदर्शित करने में, है ना, the rich culture and heritage of the country. The rich culture कि देश की समृद्ध संस्कृति, और हेरिटेज का मतलब है यहाँ पे विरासत, कि देश की समृद्ध संस्कृति और देश की जो विरासत है इसको प्रदर्शित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। विथ द फोकस, और हमारा जो फोकस है वो फोकस किस चीज़ पे है, बीइंग, है ना, वो फोकस बना हुआ है, बी बी होना, है ना, फोकस किस चीज़ पे हो रहा है, फोकस किस चीज़ पे, ऑन द होम स्टेट, गृह राज्य पर, यानी कि मेन फोकस तमिलनाडु पर है, ठीक है ना। आगे देखते हैं, a team of over, a team of over, over यहाँ पे आया से ज़्यादा, है ना, से अधिक। A team of over 500 volunteers, volunteers का मतलब होता है स्वयं सेवक, हैव बीन ट्रेंड, कि 500 से अधिक जो स्वयं सेवक हैं उनको प्रशिक्षित किया गया है टू हैंडल, कि वे जो है हैंडल कर सकें, निपट सकें वेरियस नीड्स, वेरियस का मतलब हुआ विविध, various needs of the visiting contingents, contingent का मतलब है यहाँ पे स्टाफ, यानी कि जो है ना कंटिजेंट्स का, कंटिजेंट का मतलब हुआ ग्रुप, समूह, यानी कि घूमने आने वाले लोगों के जो समूह हैं उनको, है ना, उनके लिए आप कह सकते हो कि 500 जो वॉलंटियर्स हैं उनको ट्रेनिंग दी गई है। Security personnel and health workers की सुरक्षा से संबंधित जो अधिकारी हैं ना, यानी कि पर्सनल का मतलब यहाँ पे वही है ना, कर्मचारी, कि सुरक्षा से संबंधित जो कर्मचारी हैं और जो हेल्थ वर्कर्स हैं आर इन प्लेस, कि भाई वे भी अपनी प्लेस पे मौजूद हैं to meet any contingency. Contingency का मतलब है यहाँ पे इमरजेंसी, है ना, आपातकालीन सिचुएशन, कि अगर किसी भी तरह की एक आपातकालीन सिचुएशन वहाँ पर क्रिएट होती है तो उससे निपटने के लिए हमारे स्वास्थ्य कर्मचारी और सुरक्षा बल जो हैं वे मौजूद हैं।
But for those from the A I C F, हाँ लेकिन आगे बत-, बात करें हम, but for those from the A I C F, लेकिन ऑल इंडिया चेस फेडरेशन से जुड़े हुए जो लोग हैं, हु हैव वर्कड, जिन्होंने कि काम किया है राउंड द क्लॉक। देखो राउंड द क्लॉक का काम करने का मतलब होता है दिन रात काम करना, है ना, बिल्कुल लगातार 24 घंटे दिन रात लगे रहना। Have worked round the clock for 4 months after shifting base. Base का मतलब है कि भाई वो आधार, वो सेंटर जहां ये पूरी का पूरा काम हो रहा है, टू मामल्लपुरम। तो एक बार जब ये डिसाइड हो गया कि चेस का जो सेंटर है वो मामल्लपुरम फिक्स हो गया, तो इस सेंटर के फिक्स होने के बाद में ए आई सी एफ के जो सदस्य हैं उन्होंने जो है दिन रात काम किया है ना इसको, अरेंजमेंट्स को बेहतर करने के लिए। ऑल द एफर्ट, कि ये जो भी प्रयास किया गया है वुड बी वर्थ इट, तो इस प्रयास का सार निकलेगा। देखो वर्थ का मतलब होता है डिजर्व करना, लायक होना, यानी कि हमने जो प्रयास किया है ना, ये प्रयास जो है इसका जो है सार निकलेगा, ये प्रयास जो है लायक होगा। Only if the Indian teams come up with, come up with का मतलब है आना, come up with medal winning performance, कि यदि भारतीय टीमें, भारतीय टीमें जो है मेडल जीतने के साथ आती हैं तो जो भी हमने प्रयास किए हैं वे प्रयास लायक होंगे हमारे, है ना। यानी कि अगर जो भारतीय टीमें हैं वे पदक जीत लेती हैं तो जो भी प्रयास हमने किए हैं इस ओलंपियाड के लिए वे प्रयास हमारे सार्थक हो जाएंगे।